नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों जैसे जैसे इंडिया को और ज़्यादा Rafale फाइटर जेट मिलते जा रहे हैं और इंडियन एयरफोर्स के अंदर ज्वाइन करते जा रहे हैं, वैसे ही चाइना ने अपने J twenty fighter jet की फ्लीट को बढ़ाना शुरू कर दिया है बॉर्डर के नज़दीक। आज इसी पर बात करेंगे, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों J twenty fighter jet है, इसने एक high profile People's Liberation Army Air Force की एक्सरसाइज जो कि डिंगशिन के अंदर हुई थी, जो कि गोबी डेजर्ट पड़ता है और ये दोस्तों मंगोलिया के साउथ के अंदर है और नॉर्दर्न चाइना के अंदर पड़ता है। और ये एक्सरसाइज लास्ट ईयर हुई थी जिसके अंदर छह जे ट्वेंटी ने हिस्सा लिया था और लाइव फायरिंग का हिस्सा भी ये बने थे। और एच सिक्स बॉम्बर जिसे कि दोस्तों लद्दाख के नज़दीक डिप्लॉय किया गया है, ये भी इस 10 दिन की एक्सरसाइज का हिस्सा बना था। और अभी दोस्तों चाइना इसके रशियन इंजन को भी रिप्लेस कर रहा है और बताया जा रहा है ये एक लोकली मेड इंजन है जो कि ज़्यादा पावरफुल है, इसे इसके अंदर इंटीग्रेट किया जा रहा है। और एक जे ट्वेंटी ट्विन सीटर के बारे में भी रिपोर्ट्स आ रही हैं जो कि ट्रेनर वर्जन होगा और इसके अंदर अभी डब्ल्यू एस टेन इंजन लगाया गया है, लेकिन फ्यूचर के अंदर और भी ज़्यादा पावरफुल डब्ल्यू एस पंद्रह इंजन भी लगाया जाएगा। और अभी तक की बात करें तो चाइना ने 50 जे ट्वेंटी बना लिए हैं और जैसा कि माना जा रहा है इन्हें कॉम्बैट यूनिट और ट्रेनिंग एस्टेब्लिशमेंट के बीच में बांटा गया है, जैसा कि इंडियन एयरफोर्स भी करती रही है। और साथ ही नए जे ट्वेंटी जो आ रहे हैं उनके अंदर डब्ल्यू एस टेन इंजन से पावर दी जा रही है। और चाइना का ये कहना है कि ये एक स्टेल्थ फाइटर जेट है, जिसका मतलब ये है कि ये रडार की पकड़ के अंदर नहीं आता। लेकिन दोस्तों सूत्र ये बताते हैं कि इसका केवल सामने का पार्ट ही स्टेल्थ ही है, बाकी जो पीछे का पार्ट है उसके बारे में अभी भी डाउट है कि ये स्टेल्थ ही है या नहीं है। और साथ ही एक बार ये भी सुनने में आया था कि ये हमारे सुखोई थर्टी के रडार की पकड़ के अंदर भी आ गया था। और अभी इसके इंजन के अंदर स्पेशली इसकी नोजल्स के अंदर ऐसे चेंजेस किए जा रहे हैं जिससे कि पीछे का भाग जो है उसका सिग्नेचर कम हो सके। लेकिन दोस्तों इसे मेंटेन करना आसान नहीं है, स्पेशली दोस्तों इसे एयर कंडीशनड हैंगर के अंदर रखना पड़ता है, इसकी पार्किंग और सर्विसिंग के ऊपर भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। और अभी चाइना के ये भी प्लान है कि वह जे ट्वेंटी को कैरियर ऑपरेशंस के लिए तैयार करे। और अभी उनके पास में दो कैरियर हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर है लायोनिंग और इसके अलावा दोस्तों शेंडोंग। लायोनिंग को इन्होंने रशिया से एक्वायर किया था और शेंडोंग अभी भी एक्टिव सर्विस के अंदर है और इसे यूलिन सबमरीन बेस पे ही लास्ट ईयर भेजा गया था। तो ऐसे में दोस्तों चाइना जो भी तैयारी करता रहे, लेकिन रीज़न यही है कि Rafale फाइटर जेट से मुकाबला करने में उसे अभी भी प्रॉब्लम आने वाली है। धन्यवाद, जय हिंद।